नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही आसान विधि से waffles बनाएंगे और वो भी आसानी से मिलने वाली सामग्री से बनाएंगे, तो ये सबके लिए बनाना बहुत ही आसान रहेगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना waffles.
chocolate waffles बनाने के लिए सबसे पहले हम chocolate spread तैयार करेंगे और इसके लिए हम यहाँ डबल बॉयलर मेथड से 100 ग्राम milk chocolate को मेल्ट करेंगे। वैसे chocolate को मेल्ट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सिर्फ 3 से 4 मिनट ही लगते हैं, लेकिन chocolate अगर पुरानी हो तो 7 से 8 मिनट भी लग सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो कि chocolate अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो अब उसी के साथ 1 टेबलस्पून refined oil भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ हमारा chocolate spread तैयार है, जिसे गैस से उतार लेंगे और रूम टेम्परेचर पर आने तक ठंडा कर लेंगे। अब हम केक बैटर बनाएंगे और इसके लिए मिक्सिंग बोल में छलनी रखेंगे और आधा कप मैदा, 1/3 कप पिसी हुई चीनी, 2 tablespoon cocoa powder, 3/4 teaspoon यानी कि पौना teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda add करेंगे और 1 टीस्पून coffee powder भी ऐड करेंगे। अब सभी सामग्री को छान लेंगे। ड्राई ingredients को छानना बहुत ही ज़रूरी है। और दोस्तों, आज हमने जितनी सामग्री ली है उसी में से मीडियम साइज़ के 2 waffles बनाए जा सकते हैं। तो यहाँ हमने सभी सामग्री को छान लिया है। अब इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब उसी के साथ 1/4 कप को आधा भरकर refined oil ऐड करेंगे और आधी टीस्पून chocolate एसेंस भी ऐड करेंगे और रूम टेम्परेचर वाला दूध ऐड करेंगे और बैटर बना करके तैयार करेंगे। और मिलाते वक्त एक बात का ध्यान रखना होगा कि बैटर में एक भी लम्स या गुठली नहीं रहनी चाहिए, बैटर एकदम स्मूथ होना चाहिए। और refined oil की जगह पर आप चाहे तो मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हो। तो जितना हमने refined oil लिया है उतना ही मेल्टेड बटर ऐड करना होगा। और बैटर बनाने के लिए हमें आधा कप और ऊपर से 2 से 3 टेबलस्पून जितना दूध लेना होगा। अब उसी बैटर में हम 5 chocolate बिस्किट को ऐड करेंगे। बिस्किट को क्रम्बल करके ऐड करेंगे। आप अपनी पसंद के कोई भी बिस्किट ऐड कर सकते हो। और इस तरह से बिस्किट ऐड करने से waffles का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ हमारा waffles बनाने के लिए बैटर तैयार है और कंसिस्टेंसी हमें इस तरह की पतली रखनी होगी। आप देख सकते हो कि ये बैटर केक बैटर से काफ़ी पतला है और हमें waffles बनाने के लिए ऐसा ही बैटर चाहिए। अब waffles बनाने के लिए मेरे पास अभी इलेक्ट्रिक मशीन नहीं है, लेकिन मैंने इस तरह का सैंडविच जैसा मशीन लिया है और उसी से हम गैस पर भी आसानी से waffles बना सकते हैं और इलेक्ट्रिक मशीन से ये काफ़ी सस्ता भी रहता है। तो अब बैटर को इस मशीन में डाल देंगे।
अब इसे गैस पर पलट पलट कर सीख लेंगे। गैस की आंच मध्यम रखेंगे और पलट पलट कर इसे सीख लेंगे। और थोड़ा सा बैटर इस तरह से बाहर निकले तो इसे हम साफ़ कर लेंगे। एक वोफल को बनने में चार से पाँच मिनट लगेंगे। जब लगे कि वोफल थोड़ा सा पक गया है और उसने साइड्स छोड़ दी है, तब दोनों साइड पर बटर स्प्रेड करेंगे ताकि हमारा वोफल ऊपर से क्रिस्पी बने। अब इसे दो मिनट और पकाएंगे। तो यहाँ हमारा वोफल रेडी है, जिसे गैस से उतार लेंगे। और मशीन से निकालने के बाद कभी भी इसे डायरेक्ट प्लेट में ना रखें, नहीं तो इसमें जो बाफ निकलेगी उसी की वजह से ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसे हाथ में ही इस तरह से उलट पलट करते रहेंगे और ये इतना गर्म नहीं लगेगा और ये जल्दी से ठंडा भी हो जाएगा। और जैसे जैसे वोफल ठंडा होता जाएगा वो क्रिस्पी बनता जाएगा। ठंडा होने के बाद साइड्स को इस तरह से कट कर लेंगे और डिश में अरेंज करेंगे। वेनिला आइसक्रीम भी ऐड करेंगे और वेनिला आइसक्रीम की रेसिपी भी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई है, आप चाहे तो देख सकते हो। और हमने जो chocolate spread बनाया था उसी से गार्निश करेंगे। तो यहाँ हमारा झटपट और आसान सी सामग्री से बनने वाला waffles तैयार है। अब समान विधि से हम दूसरा वोफल भी बना लेंगे। और थोड़ा सा स्प्रेड बचा था तो ये बिना फ्रीज में रखे ही इस तरह से सेट हो गया है, जिसका हम वोफल में यूज़ करेंगे। तो यहाँ मेरा दूसरा वोफल भी बन गया है, जिसे मैंने पेपर की हवा से ही ठंडा कर लिया था ताकि ये जल्दी से ठंडा लगे और हाथ में गर्म भी ना लगे। अब इसे दो भाग में कट करेंगे। आप देख सकते हो कि वोफल अंदर से भी बहुत ही अच्छा बना है और बिस्किट के टुकड़े भी अच्छे से दिख रहे हैं। अब chocolate spread, आइसक्रीम और चोको चिप्स से गार्निश करेंगे। सच में दोस्तों, इस तरह से बनाए गए waffles बहुत ही अच्छे बनते हैं और हमें बैटर बनाते वक्त दूध में विनेगर या फिर नींबू डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर हम दूध में विनेगर या नींबू ऐड करेंगे तो उसी की वजह से waffles केक की तरह सॉफ्ट बनेंगे, क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो अगर क्रिस्पी waffles चाहिए तो नींबू या विनेगर ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।